Bigg boss OTT 3 के लाइव फीड में हमें देखने के लिए मिला। यहाँ पर किचन में किचन की ड्यूटीज वाले कंटेस्टेंट अपना काम कर रहे होते हैं और लंच तैयार करते हुए दिखाई देते हैं। यहाँ पर Sana Makbul अपनी चॉपिंग की ड्यूटी करती हुई नजर आती है और यहाँ पर आटा गिरा होता है जिसके लिए वो Ranveer को बुलाती हुई नजर आती है, क्योंकि सेल्फ साफ करने की जिम्मेदारी Ranveer की होती है। वेल Ranveer यहाँ पर आकर कहते हैं कि आज तो वो सेल्फ से आटा साफ कर दे रहे हैं, लेकिन कल से जिसकी ड्यूटी है वो ध्यान दे। सना को Ranveer की ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आती और वो ये कहती हुई नजर आती हैं कि अगर Ranveer इस तरीके की बात करेंगे तो उनकी भी चॉपिंग की ड्यूटी है, उसके बाद वो पील जो है वो नहीं फेंकेंगी। मतलब यहाँ पर Ranveer और सना दोनों की इसी बात को लेकर आर्ग्यूमेंट होती हुई नजर आती है, क्योंकि सना का कहना होता है कि तीन दिन पहले जब Ranveer ने सना से कहा था कि चॉपिंग करने के बाद पील वो फेंक दे तो सना चुपचाप आई थी और उन्होंने अपना काम किया, उसके बाद उन्होंने शिकायत का कोई भी मौका Ranveer को नहीं दिया था। लेकिन जब कल सना मेकअप कर रही थी तब लगातार दस लोग सना के पास आए और उन्हें याद दिला रहे थे कि चॉपिंग का टाइम हो चुका है, वो आ जाए, जबकि दीपक और एक और आदमी वहां पर उस वक्त चॉपिंग के लिए मौजूद था। सना आगे ये भी कहती हुई नजर आई कि जब Ranveer ने कहा तो सना ने एक बार में काम किया था, तो Ranveer इस तरीके से कुछ नहीं कह सकते कि वो उनके ऊपर एहसान कर रहे हैं। तो यहाँ पर सना भी जिद पकड़ती हुई नजर आती है और कहती है अगर Ranveer ने सेल्फ साफ नहीं किया तो वो भी चॉपिंग के बाद जो है छिलके नहीं फेंकेंगी और वो लंच और डिनर की ड्यूटी के बाद एक साथ सारे पील फेंकने वाली है। पर Ranveer और सना के बीच में इस बात को लेकर काफी ज्यादा बहस होती हुई नजर आती है, जिसके बाद Ranveer यहाँ पर सना को टॉन्ट मारते हुए कहते हैं कि उनके कॉन्ट्रैक्ट में ये लिखा है कि उन्हें चॉपिंग के बाद सारे छिलके फेंकने होंगे। सना का गुस्सा इस बात को सुनने के बाद Ranveer पर और भी ज्यादा भड़कता हुआ नजर आता है और सना यहाँ पर कहती है कि Ranveer कोई उन्हें नहीं होते ये बताने वाले कि उनके कॉन्ट्रैक्ट में लिखा है क्या और क्या नहीं। Ranveer को उनके कॉन्ट्रैक्ट के बारे में कोई भी बात करने का कोई भी हक नहीं है। वेल Ranveer यहाँ कहते हैं कि सना ने कहा कि वो स्पेशल है इसलिए वो ये बात कह रहे हैं। तो सना आगे कहती हुई नजर आई कि अगर Ranveer को ऐसा लग रहा है तो वो उन्हें स्पेशल कह सकते हैं, लेकिन वो उनके कॉन्ट्रैक्ट के बारे में कुछ भी नहीं कह सकते, वो सना और बिग बॉस के बीच की बात है। वेल यहाँ पर Ranveer जो है वो सना को मंदबुद्धि भी कहते हुए नजर आए और कह रहे होते हैं कि सना जो है लोगों को देखकर अपनी बात पलट देती है। दो मिनट पहले वो कुछ और कह रही थी और जैसे यहाँ पर ज्यादा लोग इकट्ठा हुआ है तो वो कुछ और ही बात कह रही हैं। वेल आपका Sana Makbul और Ranveer के बीच में हुई इस लड़ाई पर क्या कुछ है कहना हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। ऐसे ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।